दोस्तों, आपने कोविशील्ड वैक्सीन का नाम तो सुना ही होगा। ये वही वैक्सीन है जिसको आपने कोरोना वायरस से बचने के लिए लगवाया था। इस वैक्सीन का formula British pharma company AstraZeneca से लिया था और अब उसी फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका पर कोरोना वायरस की इस वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट को लेके इक्यावन केस चल रहे हैं, जिसमें इस कंपनी पर आरोप लगाए गए हैं कि इस वैक्सीन से थ्रोम्बोसिस विद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम यानी TTS और HEARTATTACK जैसे कई और ख़तरनाक साइड इफ़ेक्ट हुए हैं। TTS बीमारी में शरीर में खून के थक्के जम जाते हैं और खून में प्लेटलेट्स का लेवल कम हो जाता है, जिससे इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। और कमाल की बात है कि जिस ब्रिटिश फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने ये वैक्सीन बनाई है, उसने भी इस बात को कबूल किया है कि इस वैक्सीन से TTS और HEARTATTACK जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो टेप में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। तो आज की इस वीडियो टेप को प्ले करते हैं। ब्रिटिश मीडिया टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक एस्ट्राजेनेका फार्मा कंपनी पर आरोप है कि उनकी वैक्सीन से कई लोगों की मौत हो गई है, वहीं कई लोगों को गंभीर बीमारियों का सामना करना पड़ा है। ये वही वैक्सीन है जिसका फॉर्मूला यूज करके इंडिया की कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट ने कोविशील्ड वैक्सीन बनाई थी, जो कि लगभग 80 प्रतिशत भारतीयों को लगी थी, जो कि एक गंभीर बात है। वैक्सीन बनाने वाली इस कंपनी के खिलाफ हाई कोर्ट में इक्यावन केस चल रहे हैं। पीड़ितों ने एस्ट्राजेनेका फार्मा कंपनी से करीब एक हज़ार करोड़ का हर्जाना मांगा है। वैज्ञानिकों ने सबसे पहले मार्च 2021 में वैक्सीन से होने वाली एक नई बीमारी vaccine induced immune thrombotic thrombocytopenia यानी कि VITT की पहचान की थी। पीड़ितों से जुड़े वकील ने दावा किया है कि VITT असल में TTS का ही एक सबसेट है। हालांकि एस्ट्राजेनेका फार्मा कंपनी ने इसे खारिज कर दिया था। सबसे पहले ब्रिटिश नागरिक जेमी स्कॉट नाम के एक व्यक्ति ने इस वैक्सीन कंपनी पर केस किया। अप्रैल 2021 में जेमी स्कॉट ने यह वैक्सीन लगवाई, जिससे उन्हें TTS यानी थ्रोम्बोसिस विद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम बीमारी के लक्षण दिखने लगे। उनकी हालत ख़राब हो गई। शरीर में खून के थक्के बनने का सीधा असर उनके दिमाग पर पड़ा। इसके अलावा स्कॉट के ब्रेन में इंटरनल ब्लीडिंग भी हुई। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टरों ने उनकी पत्नी से कहा कि वो स्कॉट को नहीं बचा पाएंगे। पिछले साल स्कॉट ने एस्ट्राजेनेका के खिलाफ कोर्ट में शिकायत दर्ज कराई। मई 2023 में स्कॉट के आरोपों के जवाब में कंपनी ने दावा किया था कि उनकी वैक्सीन से TTS जैसी बीमारी नहीं हो सकती।
हालांकि इस साल फरवरी 2024 में हाई कोर्ट में जमा किए गए डॉक्यूमेंट्स में कंपनी इस दावे से पलट गई है। इन डॉक्यूमेंट्स की जानकारी अब सामने आई है। ब्रिटिश हाई कोर्ट में जमा किए गए डॉक्यूमेंट्स में कंपनी ने माना है कि उनकी कोरोना वैक्सीन से कुछ मामलों में थ्रोम्बोसिस थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम यानी TTS हो सकता है, जिस बीमारी से शरीर में खून के थक्के जम जाते हैं और खून में प्लेटलेट्स का लेवल कम हो जाता है। हालांकि वैक्सीन में यह बीमारी किस चीज़ की वजह से होती है, इसकी जानकारी भी फिलहाल कंपनी के पास नहीं है। इन कंपनी के सामने के आने के बाद स्कॉट के वकील ने कोर्ट में दावा किया है, एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन में खामियां हैं और इसके असर को लेकर गलत जानकारी दी गई। एस्ट्राजेनेका फार्मा कंपनी ने अपने बचाव में कहा है कि उन लोगों के प्रति हमारी संवेदनाएं हैं जिन्होंने अपनों को खोया है या जिन्हें गंभीर बीमारियों का सामना करना पड़ा है। मरीजों की सेफ्टी ही हमारी प्रायोरिटी है। हमारी रेगुलेटरी अथॉरिटी सभी दवाइयों और वैक्सीन के सुरक्षित इस्तेमाल के लिए सभी स्टैंडर्ड का पालन करती है। कंपनी ने अपने बचाव में आगे कहा है कि क्लिनिकल ट्रायल और अलग अलग देशों के डेटा से यह साबित हुआ है कि हमारी वैक्सीन सुरक्षा से जुड़े सभी स्टैंडर्ड्स को पूरा करती है। दुनिया भर के रेगुलेटर्स ने भी माना है कि वैक्सीन से होने वाले फायदे इसके रेयर साइड इफेक्ट से कहीं ज़्यादा है। हालांकि खास बात यह है कि इस वैक्सीन को अब ब्रिटेन में यूज नहीं किया जा रहा है। टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक बाजार में आने के कुछ महीनों के बाद ही वैज्ञानिकों ने इस वैक्सीन के खतरे को भांप लिया था। इसके बाद यह सुझाव दिया गया था कि 40 साल से कम उम्र के लोगों को किसी दूसरी वैक्सीन का भी डोज दिया जाए। ऐसा इसलिए किया जाना चाहिए क्योंकि एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उससे जो नुकसान होगा वो कोरोना के खतरे से भी कहीं ज़्यादा है। Medicine health care product regulatory यानी MHRA के मुताबिक ब्रिटेन में इक्यासी मामले ऐसे हैं जिनमें इस बात की आशंका है कि वैक्सीन की वजह से खून के थक्के जमने से लोगों की मौत हो गई। MHRA के मुताबिक जिन लोगों को इस वैक्सीन का साइड इफेक्ट हुआ है उनमें से हर पाँच में से एक व्यक्ति की मौत हुई है। रिपोर्ट के मुताबिक फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन, जिसको हमारे देश भारत में RTI यानी राइट टू इंफॉर्मेशन कहा जाता है, उसके जरिए हासिल किए गए आंकड़ों के मुताबिक ब्रिटेन में फरवरी में एक लोगों को सरकार ने मुआवजा दिया था। इनमें से एक सौ अट्ठावन ऐसे लोग थे जिन्होंने एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन लगवाई थी। वहीं पर WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोरोना के टाइम पर यह बोला था कि 18 साल या उससे ज़्यादा उम्र वाले व्यक्तियों के लिए यह वैक्सीन सुरक्षित और असरदार है। इसकी लॉन्चिंग के वक्त ब्रिटेन में जो मौजूदा प्रधानमंत्री थे बोरिस जॉनसन, उन्होंने भी इसे ब्रिटिश साइंस के लिए एक बड़ी जीत बताया था। और अब यह वैक्सीन लोगों के लिए जहर बन गई है। और उसमें एक गंभीर बात और ये भी है कि भारत में इस वैक्सीन का ज़्यादा यूज हुआ है। भारतीय लोगों को 80 प्रतिशत कोविशील्ड वैक्सीन लगी है, जो कि इसी वैक्सीन के फॉर्मूले से बनकर तैयार हुई है। तो अब इसमें सोचने वाली बात यह है कि जैसे ब्रिटेन ने किया कि पहले कोरोना वायरस से बचने के लिए एक वैक्सीन लगवाई और फिर उस वैक्सीन से बचने के लिए दूसरी वैक्सीन लगवाई, क्या हमको भी वैसा ही करना पड़ेगा या फिर इसका कोई और उपाय निकाला जाएगा? तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो टेप में, तब तक के लिए अलविदा।